सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे राजपूत राजवंशों की उत्पत्ति में कलचुरी या चेदी राजवंश और उसके साथ साथ सिसोदिया वंश के बारे में। तो इसी के साथ जो राजपूत राजवंश है वो पूरा टॉपिक जो है हमारा फ्रेंड्स कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स राजपूत राजवंश के पिछले वीडियो में हमने चंदेल वंश और सोलंकी वंश या कह सकते हैं गुजरात के जो चालुक्य शासक हैं उनके बारे में बात की थी। अगर वो पिछला वीडियो आपने हमारा नहीं देखा है तो साइड में जो आई बटन है उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। इसके अलावा सामाजिक अध्ययन की कंप्लीट Playlist आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक से मिल जाएगी या आप Playlist में भी जाके देख सकते हैं। वहाँ पर हमने सभी Topic wise ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कलचुरी या चेदी राजवंश के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं संस्थापक की। तो कलचुरी वंश का संस्थापक जो है वो कोक्कल था। बात करें राजधानी की तो इसकी राजधानी त्रिपुरी थी। बात करें फ्रेंड सबसे शक्तिशाली शासक, तो कलचुरी वंश का एक शक्तिशाली शासक था जिसका नाम था गांगेय देव। इसने जो है फ्रेंड्स विक्रमादित्य की उपाधि जो है वो धारण की थी और इसी विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाले जो शासक गांगेय देव है, इसने जो है वो पूर्व मध्यकाल में स्वर्ण सिक्कों के विलुप्त हो जाने के पश्चात इसी ने जो है सर्वप्रथम इसे प्रारंभ करवाया था। बात करें सबसे महान शासक की, अभी जो हमने बात की वो सबसे शक्तिशाली शासक था। बात करें सबसे महान शासक की तो कलचुरी वंश का जो सबसे महान शासक था उसका नाम था कर्णदेव, और जिसने जो है कलिंग पर विजय प्राप्त की और जो उपाधि मिली थी उसका नाम था त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि जो है इसको मिली थी। किस कारण से? जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी, इसी कारण से जो है इसे त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि प्राप्त हुई थी। बात करें कलचुरी वंश के कवियों से रिलेटेड तो प्रसिद्ध कवि जो राजशेखर थे वो कलचुरी दरबार में ही रहते थे। तो इस वंश में जो है जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो इसमें हमने कवर कर दिए, बाकी ज़्यादा इसमें कुछ ऐसा खास है नहीं। चलिए बढ़ते हैं सिसोदिया वंश की तरफ। तो सिसोदिया वंश की बात करें तो सिसोदिया वंश जो है वो अपने आप को सूर्यवंशी कहते थे। तो सिसोदिया वंश के जो शासक थे वो अपने आप को सूर्यवंशी कहते थे। बात करें आगे तो सिसोदिया वंश के शासक मेवाड़ पर शासन करते थे और मेवाड़ की जो राजधानी थी वो चित्तौड़ थी। बात करें आगे तो अपनी विजयों के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण जो है राणा कुंभा ने चित्तौड़ में करवाया था। बात करें इसी वंश से रिलेटेड एक युद्ध भी है जो था खतौली का युद्ध, जो हुआ था 1518 ईस्वी में राणा सांगा एवं इब्राहिम लोदी के बीच में। तो इसी के साथ जो है सिसोदिया वंश में भी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो हमने कवर कर दिए। इन दोनों ही वंश में ऐसा कुछ ज़्यादा खास नहीं था, इसलिए मैंने जो जो केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो इसमें कवर कर दिए।
तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे ज़रूर ऑन कीजिए, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपका कोई कमेंट, कोई सुझाव, कोई क्वेरी है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए, मैं उसे कमेंट या अगले वीडियो में कवर करूँगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।